हेलो दोस्तों, जैसे कि आप देख सकते हैं इसका जो लेनोवो का laptop है इसका बेस टूटा हुआ है नीचे से। पैनल को आगे पीछे करने पे बेस जो है खुल रहा है। सो, सबसे पहले हम laptop को प्रॉपरली स्विच ऑफ कर लेंगे। फिर इसके बेस पे आप देख सकते हैं तेरह स्क्रूज दिए हुए हैं, इनको हम खोल लेंगे। एक अच्छे magnet वाला SCREWDRIVER ले लीजिए। सभी स्क्रूज़ की साइज़ सेम है। इसमें फ़िलहाल एक स्क्रू मिसिंग है और इसमें दो स्क्रूज़ जो है वो स्टक हुए पड़े, वो निकल नहीं रहे, तो वो भी हम आपको दिखा देंगे कैसे इसे निकालना है। अभी हम जो इसका बेस है इसको खोलेंगे। इसका जो मदरबोर्ड है वो टच पैड पे फिक्स है, सो जो बेस है ये बाहर की तरफ निकलेगा। OPENER को हमने बेस और टच पैड के बीच में डाल के बेस के जो प्लास्टिक के लॉक्स है इसको हम अनलॉक कर लेंगे। जैसे जैसे अनलॉक करेंगे आपको उसकी साउंड सुनाई देगी। फिर हमने इसे धीरे से बेस को उठाना है। सभी साइड से ऐसे थोड़ा सा बेंड बेंड कर लेना, जिससे वो प्लास्टिक के लॉक्स ओपन हो जाएंगे और फिर ये निकल जाएगा। और इसमें उससे पहले हमने जो ये डीवीडी ड्राइव लगा हुआ है इसको खोलेंगे, पर जो इसका स्क्रू है वो भी स्टक हुआ पड़ा है। सो इसमें लगी हुई है कैडी, जिसमें कैडी मीन्स जिसमें हार्ड ड्राइव लगी होती है। सो जो इसका कैडी का कवर है इसको हम खोल लेंगे। हमें मीन्स पूरा ड्राइव खोलने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, हम कैडी का कवर ही खोल लेंगे और फिर जो बेस है इसको निकाल लेंगे। ये आप देख सकते हैं, सिर्फ कैडी का आगे का कवर खोल के जो बेस है इसको हम निकाल लेंगे। अब ये बेस निकल चुका है, पर जो स्क्रू स्टक हुए पड़े हैं उसको हम थोड़ा सा प्रेस करके स्क्रूज को खोल लेंगे। ये आप देख सकते हैं, बेस को हमने ऊपर की तरफ उठाना है और स्क्रू को खोलना है, जिससे क्या होगा वो प्रेशर बना रहता है और स्क्रू ऊपर की तरफ आ जाता है। एक हिंज वाली साइड पे भी लगा हुआ है, इसको भी ऐसे कर लेंगे। आप देख सकते हैं एकदम प्रॉपर ओपन हो गया। अभी आप देख सकते हैं कि ये जो laptop है इसके आपको हम पार्ट्स बता देते हैं। ये एसएसडी है, साटा एसएसडी है, ये Battery लगी हुई है, दो स्पीकर्स लगे हुए हैं और ये कैडी और हार्ड डिस्क लगी हुई है उसमें। ये वाईफाई कार्ड है, ram की single slot, processor, heat sink, ये ग्राफिक चिप नीचे और ये सीपीयू फ़ैन है। अभी हम सबसे पहले जो Battery की केबल है इसे स्लाइड करके डिस्कनेक्ट कर देंगे।
फ़िलहाल तो मैं OPENER से यूज़ कर रहा हूँ। अगर आप फर्स्ट टाइम कर रहे हो तो थोड़ा सा ध्यान रखना है, OPENER नीचे टच नहीं होना चाहिए। चाहे तो आप Battery के जो चार स्क्रू से खोल के फिर आप खींच लो, क्योंकि जो ये केबल है थोड़ी सी हार्ड होती है। अभी हम आपको दिखाते हैं जैसे कि इसके राइट साइड में ये स्क्रू निकला हुआ है, ये हिंज टूटी हुई है, इसी को हम आपको दिखाएंगे करके। एक स्क्रू और खोल दिया है और जो इसके होल्डर होता है ये देखिए, ये भी हम निकाल के दिखाएंगे। होल्डर और स्क्रू दोनों निकल चुके हैं। होल्डर टूटे होने के कारण जो इसकी हिंज है वो टूटी हुई है, ये देखिए होल्डर के साथ। अभी हम इसको ही फिक्स करेंगे। हमने दूसरी साइड का जो हिंज के स्क्रूस है वो भी हमने खोल लेने। दोनों साइड में दो दो स्क्रूस ही लगे होते हैं। अभी हमने धीरे से जो हिंज है इसको लिफ्ट कर लेंगे। एक्चुअली जो ये हिंज है ये टाइट हो चुकी है, टाइट होने के कारण इनमें प्रॉब्लम्स आती है। सो हम इसको रिपेयर करेंगे, प्लस जो हिंज है इसको थोड़ा लूज़ करेंगे। उससे पहले हम जो ये कैडी है इसको निकाल लेंगे। ये आप देख सकते हैं इसमें हार्ड ड्राइव लगी हुई है। कैडी का काम होता है कि इसमें आप हार्ड ड्राइव रख के यूज़ कर सकते हैं। अभी हमने जो ये नीचे लगा हुआ है एल्यूमिनियम का कवर है इसको भी खोलेंगे। फिर इसके नीचे होल्डर्स लगे होते हैं, ये आप देख सकते हैं। ये जो एक स्पेस खाली और ये दो होल्डर्स ओके है। सो हम इस पर होल्डर को फिक्स करेंगे। इसको क्या करना होता है, होल्डर को हीट करके फिर फिक्स करना होता है। हीट आप चाहे किसी भी चीज़ से कर सकते हो। अब मैंने इसे हीट करके ठीक ऐसे ही ऊपर रख दिया, जिससे वो नीचे प्लास्टिक में चला गया होल्डर और वो फिक्स हो गया। फ़िलहाल मैंने लाइटर ही यूज़ किया नॉर्मली। अभी जो ये हिंज का एक स्क्रू दिया हुआ है इसको हम ढीला कर लेंगे। आप इसके लिए कोई भी चाबी वगैरह भी यूज़ कर सकते हैं, नहीं तो मैंने तो प्लास के थ्रू इसको ओपन कर रहा हूँ। थोड़ा सा लूज़ करना, ज़्यादा नहीं करना, नहीं तो पैनल का जो पूरा प्रेशर है दूसरी हिंज पे पड़ जाएगा और पैनल लूज़ हो जाएगा। साथ में इसको आप ऑयलिंग भी दे सकते हो। ऑयलिंग जो होता है वो नॉर्मली जो मशीन का ऑयल होता है वही आप यूज़ कर सकते हो, कोई पर्टिकुलरली स्पेशल ऑयल नहीं होता इसमें। ऑयल डाल के थोड़ा सा आगे पीछे करके आप हिला के देख सकते हैं ताकि ऑयल मिक्स हो जाए उसमें। अभी जो एल्यूमिनियम की पत्ती है इसको हम फिक्स करेंगे। इसको फिक्स करने में थोड़ा टाइम लगेगा क्योंकि जब इसको ओपन करते हैं ये बेंड हो जाती है, तो आपने इसको प्लास के साथ सीधा करके फिर इसमें फ़िक्स करना है। और फिक्स करके इसको प्रॉपरली ऊपर से जब हम हिंज लगाएंगे तो उसको भी थोड़े बड़े स्क्रू लगा के हमें नीचे करना पड़ेगा ताकि प्रेस हो जाए एक बार। आप अपना समय लेके आराम से कर सकते हैं इसको, जल्दबाजी मत करना बस।
अभी हमने जो बैटरी की केबल है इसको स्लाइड करके कनेक्ट करेंगे। उससे पहले हम जो कैडी है इसको इंसर्ट कर देंगे। सिर्फ स्लाइड करना है और केबल को अंदर अटैच कर देना प्रॉपरली। अभी जो इसका बेस है इसको हम फिक्स कर लेंगे ऊपर। बेस को जस्ट ऊपर रख के हमने प्रेस करना है सभी साइड से, ताकि जो प्लास्टिक के लॉक्स है वो प्रॉपरली अटैच हो जाएं एक दूसरे के साथ। अभी हमने बेस के सभी स्क्रूज़ को टाइट कर लेना है। शुक्रिया वीडियो देखने के लिए। सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को और वीडियोस के लिए। बेल आइकन को प्रेस कीजिए नई नोटिफिकेशंस के लिए। लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए अगर आपको इससे कोई मदद मिली हो। अभी हम आपको दिखा देते हैं कि पैनल को आगे पीछे करके एकदम प्रॉपरली ये टाइट हुआ पड़ा है। ये देखिए एकदम प्रॉपर है, कोई प्रॉब्लम नहीं है इसमें। मैं आपको साइड व्यू से दिखा देता हूँ। ये देखिए पैनल को आगे पीछे करने पे एकदम प्रॉपर है बेस की, ये नहीं कि बेस खुल रहा है, एकदम प्रॉपर है फिक्स। शुक्रिया वीडियो देखने के लिए।